प्रश्न पाँच, निम्नलिखित को गुना करें तथा उनका मान निकालें यदि x बराबर दो, y बराबर एक दशमलव एक पाँच, जेड बराबर शून्य दशमलव शून्य एक। तो प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच का ए है सत्ताईस एक्स स्क्वायर गुना एक माइनस तीन एक्स। तो पहले गुना करना है, तो सत्ताईस एक्स स्क्वायर गुना एक कितना हो जाएगा, सत्ताईस एक्स स्क्वायर। तो सत्ताईस एक्स स्क्वायर को एक माइनस तीन एक्स के साथ गुना करना है, तो सत्ताईस एक्स स्क्वायर गुना एक, सत्ताईस एक्स स्क्वायर माइनस का चिन्ह है तो माइनस देंगे, सत्ताईस दिया इक्यासी, तो इक्यासी हो जाएगा। और एक्स स्क्वायर गुना एक्स यानी एक्स का घात तीन हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर गुना एक्स कितना होगा, एक्स का घात तीन। तो ये आ गया एक उत्तर, सत्ताईस एक्स स्क्वायर माइनस इक्यासी एक्स का घात तीन। तो गुणनफल आ चुका है, अब इसका मान निकाल लेते हैं। तो लिखेंगे सत्ताईस गुना एक्स का मान कितना दिया हुआ है प्रश्न में, दो दिया हुआ है, तो दो का घात दो दे देंगे क्योंकि एक्स स्क्वायर है, गुना में है तो यहाँ पे गुना का चिन्ह माइनस इक्यासी गुना, अब देखिए एक्स का मान होता है दो, एक्स का मान वहाँ पे दो दिया हुआ है प्रश्न में, एक्स का घात तीन है तो दो का घात तीन लिख देंगे, यानी सत्ताईस गुना दो का घात दो कितना हो जाएगा, चार माइनस इक्यासी गुना दो का घन यानी दो दूना चार, चार दूना आठ, सत्ताईस चौक कितना हो जाएगा, सत्त चौक अट्ठाईस, चार दूनी आठ दो दस, यानी एक सौ आठ माइनस इक्यासी गुना आठ, आठ गुना एक आठ, अठी अठी चौंसठ। अब इसको घटाएंगे तो एक सौ आठ में से छः सौ अड़तालीस को घटाना है, यानी माइनस में आएगा उत्तर। तो आठ में से आठ गया शून्य, चार में से शून्य गया चार, छः में से एक गया पाँच, यानी माइनस पाँच सौ चालीस इसका मान आ जाएगा। अब दूसरा बी, जेड स्क्वायर गुना एक्स माइनस वाई, तो पहले गुणनफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो पहले हम गुना कर लेते हैं, तो जेड स्क्वायर गुना एक्स यानी इसको हम लिख लेंगे एक्स जेड स्क्वायर, माइनस है यहाँ पे तो माइनस देंगे, बाई गुना Z square by Z square, इस तरह लिख लेंगे। तो पहले गुना कर देना है, यानी जेड स्क्वायर को एक्स से पहले गुना करेंगे तो एक्स जेड स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस बाई से गुना करेंगे तो माइनस बाई जेड स्क्वायर हो जाएगा। अब इसका मान निकाल लेते हैं, तो एक उत्तर तो आ चुका है। अब देखिए एक्स का मान कितना दिया हुआ है दो, जेड का मान है शून्य दशमलव शून्य एक वर्ग है जेड का तो इस पे हम वर्ग दे देंगे, माइनस बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच गुना जेड का मान है शून्य दशमलव शून्य एक, और देखिए यहाँ वर्ग है, क्या है, वर्ग है, तो इसको इस पे वर्ग दे देंगे, इस तरह लिख लेंगे। अब ये हो जाएगा दो गुना, देखिए एक का वर्ग एक होगा, क्या होगा, एक का वर्ग एक। अब क्योंकि यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है तो दो बार गुना हो रहा है क्योंकि घात दो है, तो यहाँ पे चार अंक यानी तो दशमलव के बाद दो अंक है तो दो बार जब गुना हुआ तो दो दो चार यानी दशमलव के बाद चार अंक होना चाहिए, तो ये लिख देंगे शून्य दशमलव शून्य एक का वर्ग क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव शून्य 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 एक। देखिए एक का वर्ग एक और यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है तो शून्य दशमलव शून्य एक का वर्ग में दशमलव के बाद चार अंक होना चाहिए, इसीलिए तीन अंक और ये दो अंक और लगा दिए हैं शून्य पहले, फिर दशमलव देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, माइनस यहाँ पे लिख लेंगे एक दशमलव एक पाँच गुना, यहाँ पे भी इसी तरह लिख देंगे शून्य दशमलव शून्य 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 एक, तो शून्य दशमलव शून्य एक का वर्ग हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य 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 एक। अब इसको गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तो दो गुना एक दो होता है, दो गुना एक दो। अब दशमलव के बाद चार अंक है तो यहाँ पे तीन शून्य देंगे इसके पहले, अब दशमलव लगाएंगे और फिर दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, माइनस अब एक दशमलव एक पाँच गुना शून्य दशमलव शून्य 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 एक, तो एक सौ पंद्रह गुना एक, एक सौ पंद्रह हो जाएगा, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे एक सौ पंद्रह। अब देखिए दशमलव के बाद दो अंक है, यहाँ पे दशमलव के बाद चार अंक है, यानी दस, यहाँ पे दशमलव के बाद चार और दो छः अंक होना चाहिए, तो इसके पहले हम तीन अंक और लगा लेंगे यानी तीन शून्य। अब दशमलव देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। अब इसको घटाएंगे तो देखिए शून्य दशमलव शून्य शून्य दो, शून्य दशमलव शून्य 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 दो से किसको घटाना है, शून्य दशमलव शून्य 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 एक एक पाँच, तो इस तरह घटाएंगे। तो शून्य दशमलव शून्य शून्य दो से घटाना किसको है, शून्य दशमलव शून्य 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 एक एक पाँच, अब यहाँ पे देखिए ज़्यादा अंक है इसमें, तो इसमें भी हम दो शून्य और बैठा लेंगे अपने मन से, क्योंकि दशमलव के बाद कितना भी शून्य दें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो घटाने के लिए बराबर करना होगा, इसीलिए दस यहाँ पे दो और शून्य दे देंगे। अब घटाएंगे, दस में से पाँच गया पाँच, नौ में से एक गया आठ, एक में से एक गया शून्य, ये हो गया नौ। देखिए एक में से एक गया शून्य तो ये शून्य ही रहेगा, तो शून्य में से शून्य गया शून्य, शून्य शून्य, अब दशमलव देंगे और फिर शून्य, यानी इसका उत्तर आ गया शून्य दशमलव शून्य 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 आठ पाँच। तो इसका उत्तर हम लिख देंगे, तो इसका उत्तर हम लिख देंगे शून्य दशमलव शून्य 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 आठ पाँच। तो इस तरह से इसको हल करेंगे। प्रश्न पाँच का सी, तो सी में है दो जेड, दो जेड माइनस तीन एक्स, दो जेड माइनस तीन एक्स गुना माइनस चार बाई, यह है प्रश्न। तो पहले गुना करेंगे, तो दो जेड गुना माइनस चार बाई क्या हो जाएगा, माइनस चार दूना आठ, देखिए माइनस है यहाँ पे, ये प्लस में है तो माइनस माइनस प्लस क्या होगा माइनस, तो चार दूना आठ बाई जेड, देखिए यहाँ बाई है यहाँ पे जेड है तो बाई जेड। अब यहाँ माइनस है यहाँ भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार तिया बारह एक्स बाई, तो इसका गुणनफल आ गया माइनस आठ बाई जेड प्लस बारह एक्स बाई। अब इसको लिख लेंगे। अब बाई का मान कितना दिया हुआ है, तो बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच, एक दशमलव एक पाँच। जेड का मान है शून्य दशमलव शून्य एक, माइनस ये प्लस का चिन्ह देंगे, तो बारह गुना एक्स, एक्स का मान कितना है दो है, गुना बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच। तो इस तरह हम इसको लिख लेंगे। तो बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच, तो बाई के जगह पे जेड का मान है शून्य दशमलव शून्य एक, तो जेड के जगह पे लिख लेंगे जोड़ बारह गुना एक्स का मान है दो गुना बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच। तो अब इसको हल करेंगे। तो माइनस आठ गुना एक दशमलव एक पाँच, तो देखिए मान लीजिए एक सौ पंद्रह है, बाद में हम दशमलव लगा लेंगे, तो एक सौ पंद्रह गुना एक, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह गुना आठ करेंगे तो आठ पचे चालीस हाथ में रहा, आठ पचे चालीस हाथ में रहा चार, आठ गुना एक आठ, आठ चार बारह हाथ में रहा एक, आठ गुना एक आठ, आठ एक नौ, ठीक है नौ सौ बीस आ जाएगा एक सौ पंद्रह गुना आठ। तो अब दशमलव के बाद दो अंक है यहाँ पे, दशमलव के बाद दो अंक है, तो दो दो चार अंक हो जाएगा, यानी इसके पहले एक शून्य देंगे, शून्य। अब यहाँ पे दशमलव देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। अब ये माइनस में है तो minus plus minus, minus plus minus, यानी माइनस का चिन्ह देंगे यहाँ पे, जोड़, अब जोड़ का चिन्ह देंगे। अब इसको गुना कर लेते हैं, तो 115 और 12 गुना दो कितना हो जाएगा 24, और 115 को गुना करेंगे तो 115 गुना चौबीस, पाँच चौक बीस, चार दो छः चार, पाँच दूनी दस, दो एक तीन दो, शून्य छः चार तीन सात दो, कितना आ गया दो हज़ार सात सौ साठ। तो यहाँ पे लिख देंगे दो हज़ार सात सौ साठ। अब क्योंकि यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है तो दशमलव के दो अंक दो अंक यहाँ पे भी होना चाहिए। अब इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे सत्ताईस दशमलव साठ है, यहाँ पे माइनस शून्य दशमलव शून्य नौ दो शून्य, तो देखिए ये बड़ा है तो इससे हम घटा देंगे, सत्ताईस दशमलव साठ से घटा देंगे शून्य दशमलव शून्य नौ दो शून्य। अब यहाँ पे दशमलव के बाद अंक यहाँ पे ज़्यादा है तो इसको भी हम दो शून्य और अपने मन से दे देंगे, तो घटाना है इसको। शून्य, दस में से दो गया आठ, नौ में से नौ गया शून्य, ये हो गया पाँच, ये हो गया सत्ताईस, यानी सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य आठ शून्य।
तो दशमलव के बाद देखिए शून्य का कोई मतलब नहीं है, तो इसको हम लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य आठ इसका उत्तर होगा। तो लिख देंगे सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य आठ, इसका उत्तर हो जाएगा सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य आठ। प्रश्न डी, तो प्रश्न पाँच का डी है दो एक्स बाई, दो एक्स बाई गुना एक्स माइनस जेड, दो एक्स बाई गुना एक्स माइनस जेड। अब देखिए तो दो एक्स बाई गुना एक्स माइनस जेड, अब पहले गुना कर लेते हैं तो हो जाएगा दो एक्स, अब देखिए एक्स गुना एक्स, एक्स स्क्वायर हो जाएगा और बाई यानी दो एक्स स्क्वायर बाई माइनस का चिन्ह है यहाँ पे, तो प्लस माइनस क्या होगा माइनस, तो यहाँ पे माइनस का चिन्ह देंगे। दो एक्स बाई गुना जेड क्या हो जाएगा दो एक्स बाई जेड, इस तरह से लिख लेंगे, यानी गुणनफल ये होगा। अब इसको जो मान है उसको रखते हैं, तो दो गुना एक्स का मान कितना है दो है, तो दो का घात दो देंगे क्योंकि एक्स का घात दो है, गुना बाई का मान है, तो बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच, तो लिख लेते हैं यहाँ पे एक दशमलव एक पाँच माइनस दो गुना एक्स का मान है दो, बाई का मान है एक दशमलव एक पाँच गुना जेड का मान कितना है शून्य दशमलव शून्य एक, तो इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए इसको गुना कर लेते हैं, तो दो का घात दो चार हो गया, चार दूना आठ यानी एक सौ पंद्रह गुना आठ कर लेंगे, तो आठ पचे चालीस, आठ गुना एक आठ, आठ चार बारह, हाथ में रहा एक, आठ गुना एक आठ, आठ एक नौ, यानी नौ दशमलव दो शून्य हो जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ भी दशमलव के बाद दो अंक देंगे। माइनस दो दूना चार, तो एक सौ पंद्रह गुना चार कितना हो जाएगा पाँच चौक बीस। देखिए एक सौ पंद्रह, इसको हम अभी एक सौ पंद्रह मान रहे हैं, बाद में दशमलव लगा देंगे, तो एक सौ पंद्रह गुना चार और एक है तो चार गुना एक एक, ये माफ़ कीजिए दो दूना चार, चार गुना एक चार, तो एक सौ पंद्रह गुना चार कितना हो जाएगा पाँच चौक बीस, चार दो छः, चार गुना एक चार, तो कितना हो जाएगा चार सौ साठ। अब दशमलव के बाद दो अंक है, दशमलव के बाद दो अंक है, तो दशमलव के बाद चार अंक होना चाहिए, इसीलिए एक शून्य पहले लगा देंगे। अब देंगे दशमलव, और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो अब इसको घटाएंगे तो नौ दशमलव दो शून्य से शून्य दशमलव शून्य चार छः शून्य को घटाएंगे। तो दशमलव का घटाव में क्या करते हैं, ऊपर यानी जितना दशमलव के बाद नी, नीचे अंक है उतना ही ऊपर भी बना लेते हैं शून्य दे करके। तो दशमलव के बाद शून्य का कोई मतलब नहीं है, तो कितना भी दे सकते हैं। शून्य में से शून्य गया शून्य, दस में से छः गया चार, नौ में से चार गया पाँच, एक, यानी नौ दशमलव एक पाँच चार। अब देखिए दशमलव के बाद शून्य का कोई मतलब नहीं है, इसीलिए नौ दशमलव एक पाँच चार इसका उत्तर होगा। नौ दशमलव एक पाँच चार इसका उत्तर क्या होगा, नौ दशमलव एक पाँच चार। तो इस तरह से डी को हल करेंगे।